मैं अपने सभी स्टूडेंट्स का LearnIT चैनल में स्वागत करता हूँ। आज हम पढ़ने जा रहे हैं physical education का टॉपिक वन, चैप्टर है टू और चैप्टर का नाम है Olympic movements. आगे बढ़ने से पहले हम पता करते हैं कि Olympics बेसिकली है क्या। Olympics एक इंटरनेशनल इवेंट है स्पोर्ट्स का, जो दो कैटेगरीज में होता है। एक है समर कैटेगरी और दूसरा है विंटर कैटेगरी, जिसके अंदर हज़ारों एथलीट्स पार्टिसिपेट करते हैं और बहुत ही डिफरेंट टाइप के या विभिन्न प्रकार की वेराइटीज़ के कॉम्पिटिशन्स भी देखने को मिलते हैं। अब हम चलते हैं हमारे एंशिएंट ओलंपिक गेम्स की तरफ। अब देखा जाए तो बहुत सारी स्टोरीज़ हैं इस ओरिजिन के record regarding, which is ancient Olympic games के रिगार्डिंग। पर देखा जाए तो सबसे पहला जो रिकॉर्डेड एविडेंस है वो मिलता है हमें 776 बीसी से। ये गेम्स क्यों किए जाते थे? लॉर्ड ज़्यूस, या जिसको बोलते हैं हम god Zeus, जो कि एक ग्रीक देवता हैं, उनको ऑनर करने के लिए। Olympics जो वर्ड है वो डिराइव होता है लॉर्ड ओलंपिया से, और यहीं पे सबसे पहले Olympics के गेम खेले गए थे। अब है वो है मॉडर्न ओलंपिक गेम्स के बारे में। लोगो जो मॉडर्न ओलंपिक गेम्स का है वो है five rings of different colours. यहाँ पर जो सबसे पहला ओलंपिक गेम्स चालू हुआ था वो था सन 1896 में। किसकी मदद से या किसके एफर्ट से? उन पर्सन का नाम था Baron Pierre de Coubertin of France, जिन्हें हम फादर ऑफ मॉडर्न Olympics के नाम से भी जानते हैं। सबसे पहला ओलंपिक गेम्स एथेंस में 1896 में हुआ, जिसमें लगभग नौ कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया और उसके बाद ये हर चार साल में खेला जाता है। बीच-बीच में इंटरप्शंस के कारण, जैसे कि वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू के कारण, इसे तीन बार टाला भी गया। आखिरी Olympics रियो ब्राज़ील में खेला गया था और आने वाला 2020 में टोक्यो में खेला जाएगा। पर कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की सिचुएशन में या महामारी की सिचुएशन में अभी इसे पोस्टपोन कर दिया गया है। Olympics के बाद चलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है para Olympics. Para Olympics basically disabled sports person के लिए होता है। सबसे पहला जो ऑर्गेनाइज्ड Olympics हुआ था पैरा Olympics, वो था रोम के अंदर 1960 के अंदर। इसकी कमेटी को इंटरनेशनल पैरा Olympic committee कहते हैं और इसका हेडक्वार्टर बॉन जर्मनी में है।
International para Olympic committee IPC responsible है समर और विंटर Olympics कराने के लिए पैरा Olympics के अंदर। और इस पूरे कंपटीशन के अंदर approximately 176 national para Olympic committees है। नेक्स्ट टॉपिक आता है विंटर ओलंपिक गेम्स। ये एक मेजर इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट है जो हर चार साल में आता है। बेसिकली ये रिलेटेड है स्नो और आइस से। जैसे कि एग्जांपल है ice hockey and ski jumping. पहला विंटर ओलंपिक गेम्स 1924 में खेला गया था कैमोनिक्स फ्रांस में। उसके बाद ये हर चार साल में खेला जाता था 1924 से लेकर 1936 तक। उसके बाद वर्ल्ड वॉर टू के कारण इसे चार साल तक नहीं खेला गया और फिर 1948 से ये अगेन इसको कंटिन्यूस चार साल से खेला जाता है। विंटर और समर ओलंपिक गेम्स हर एक सेम ईयर में होते थे, बट 1986 के डिसीजन के बाद, जो कि डिसीजन लिया गया था international Olympic committee के द्वारा, इसको अल्टरनेट नंबरिंग ईयर्स में डाल दिया। मतलब हर दो साल के बाद या तो विंटर होगा या समर Olympics होगा। विंटर Olympics को होस्ट करने वाले तीन कॉन्टिनेंट्स है और इन तीन कॉन्टिनेंट्स के अंदर इसको 11 डिफरेंट कंट्रीज़ ने होस्ट किया है। अब बात करते हैं उन कंट्रियों के बारे में जिन्होंने ये गेम्स होस्ट किए हैं। पहला है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिसने चार बार ये गेम्स होस्ट किए हैं, 1932 में, 1960 में, 1980 में और 2002 में। उसके पीछे फ्रांस है जिसने इसे तीन बार होस्ट किया है, 1924 में, 1968 में और 1992 में। और उसके जैसे ही Austria, Japan, Norway, Switzerland etcetera ने इसको होस्ट किया है। International Olympic committee ने प्योंगचेंग साउथ कोरिया को सिलेक्ट किया है 2018 विंटर Olympics के लिए और बीजिंग चाइना को 2022 विंटर Olympics को होस्ट करने के लिए। तो अब हम बात करते हैं समर ओलंपिक गेम्स के बारे में। समर ओलंपिक गेम्स सबसे पहले ओलंपियाड में चालू हुआ था 1896 में। इसके अंदर इंटरनेशनल मल्टीपल स्पोर्ट्स होते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ होस्ट करती हैं। सबसे रिसेंट जो Olympics हुआ था वो हुआ था रियो डी जेनेरियो में, जो कि है ब्राज़ील में। यहाँ पर जितना भी देख रेख होता है, सुपरविजन होता है, वो international Olympic committee ही ऑर्गेनाइज करती है इन गेम्स को और सुपरवाइज भी करती है। इन सारे इवेंट्स के अंदर Olympics में फर्स्ट प्लेस जो भी आता है उसे गोल्ड मेडल दिया जाता है, सेकंड में सिल्वर और थर्ड में ब्रॉन्ज दिया जाता है। और ये ट्रेडिशन चालू है आज तक। 1904 के अंदर सबसे पहले विंटर Olympics चालू हुआ था क्योंकि समर Olympics एक सक्सेस निकला था।
18 कंट्रीज़ ने अभी तक समर Olympics को होस्ट कर रखा है, जिसमें सबसे ज़्यादा है यूनाइटेड स्टेट्स चार बार, ग्रेट ब्रिटेन ने इसे तीन बार होस्ट किया है, वो भी सिर्फ लंदन सिटी के अंदर। चार सिटियों ने दो बार इस समर Olympics को होस्ट किया है, उनमें से कुछ नाम है Athens, Paris, Los Angeles and Tokyo. और टोक्यो एशियन कॉन्टिनेंट की सबसे पहली सिटी है जिसने समर Olympics को मल्टीपल टाइम होस्ट किया है। बट अभी इस साल कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक सिचुएशन के कारण इसकी डेट आगे बढ़ चुकी है। अब हम बात करते हैं स्पेशल Olympics के बारे में। स्पेशल Olympics वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन है चिल्ड्रंस और एडल्ट के लिए, जिन्हें इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज़ है या फिजिकल डिसेबिलिटीज़ है, ब्रेन और बॉडी डिसेबिलिटी। यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली फाइव मिलियन एथलीट्स और यूनिफाइड स्पोर्ट्स के पैट्रियंस जो कि लगभग 172 कंट्रीज से इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। स्पेशल Olympics कंपटीशन हर दिन हर रोज़ लोकल, नेशनल और रीजनल कॉम्पिटिशन्स को रखता है, जो लगभग एक साल में एक लाख इवेंट्स के बराबर होता है। ऑर्गेनाइज कौन करता है? तो उसे ऑर्गेनाइज किया जाता है आईओसी के द्वारा। आईओसी है international Olympic committee, जिसका नाम चेंज होकर इंटरनेशनल स्पेशल Olympic committee रखा गया है इस स्पेशल Olympics के लिए। ये अल्टरनेट करते हैं समर और विंटर के बीच में और इन्हें हर दो साल के साइकिल में कराया जाता है। सबसे पहला स्पेशल ओलंपिक हुआ था जुलाई 20, 1968 में शिकागो में। अब बात करते हैं हम Olympic symbol के बारे में। आपकी स्क्रीन पे ओलंपिक का सिंबल बना हुआ है, जो कि एक वाइट कलर के बैकग्राउंड में पांच रिंग के जैसा है। इसको डिज़ाइन और क्रिएट करा था पियरे डी कॉबर्टिन ने, जिसे हम फादर ऑफ मॉडर्न Olympics के नाम से भी जानते हैं। पियरे डी कॉबर्टिन ने इसे एक मिल्की वाइट टेक्सचर बैकग्राउंड के ऊपर पांच रिंग्स को रख के, जो कि अलग-अलग कलर की थी, उसको रख के इसका एक डिज़ाइन बनाया था। ये सिंबल या ये रिंग क्या सिंबलाइज करती है डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स को। पहला है America, Africa, Asia, Australia and Europe. और ये दूसरे एथलीट्स को एक जगह पे मिलने के लिए, जिसको बोलते हैं Olympics में मिलने के लिए, साथ में रहने और काम करने के लिए या खेलने के लिए सिंबलाइज करता है। ये बेसिकली फाइव कलर से मिलके बनता है, blue, black, red, yellow and green.
नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है Olympic का मोटो क्या है। Olympic का मोटो तीन लैटिन वर्ड से मिलके बना है। पहला है साइटियस, दूसरा है एल्टियस और तीसरा है फोर्टियस। यहाँ पर साइटियस का मतलब होता है फास्टर, एल्टियस का मतलब होता है हायर और फोर्टियस का मतलब होता है स्ट्रॉन्गर। ये सभी साथ में मिलके बनते हैं faster, higher, stronger. Next topic आता है ऑब्जेक्ट Olympics. ऑब्जेक्टिव ये है Olympics का कि इससे लॉयल्टी, ब्रदरहुड और टीम स्पिरिट्स जनरेट होती है पार्टिसिपेंट्स में। सेकंड, वर्ल्ड कम्युनिटी का अटेंशन physical education और उसकी इंपॉर्टेंस पे जाता है। स्पोर्ट्स मैन को अच्छा स्पोर्ट्स पर्सन बनाने का ऑब्जेक्टिव भी Olympics के अंदर आता है। नेक्स्ट, बैरियर्स जैसे कि कोई बिना किसी कास्ट, क्रीड या रिलीजन, धर्म के या कलर को देखते हुए मतभेद ना हो और सभी आपस में मिलके अच्छे से Olympic गेम्स खेलें। नेक्स्ट बोलते हैं किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन के अंदर अच्छी आदतें डालना और जो नॉर्मल वैल्यूज़ हैं जिसको हम बोलते हैं मॉरल वैल्यूज़, और बिना किसी भेद को खेलने के लिए एनकरेज करना भी ऑब्जेक्टिव्स आता है Olympics के अंदर। अगर हम बात करते हैं वैल्यूज़ की तो Olympics से हमें बहुत सारी वैल्यूज़ सीखने को मिलती है, जैसे कि फ्रेंडशिप, अच्छे से खेलना या फेयर प्ले, किसी का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, काले या गोरे के रंग में, कास्ट में डिस्क्रिमिनेट नहीं करना या डिफरेंस नहीं करना, और किसी भी तरह की इलीगल अननेसेसरी ड्रग्स का यूज़ नहीं करना। Olympic वैल्यूज़ की बात करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे डिवाइडेशन है। पहला बात करते हैं तो ब्रदर, ब्रदरहुड का जो सेंस है वो Olympic वैल्यूज से ही हमें देखने को मिलता है। ब्रदरहुड मतलब भाईचारा। Olympics के कारण ब्रदरहुड डेवलप होता है, मतलब भाईचारा डेवलप होता है, क्योंकि बहुत सारी जगह की कंट्रीज़ के व्यक्ति, एथलीट्स साथ में आते हैं, रहते हैं, बैठते हैं, खाते हैं और एक यूनिटी बनती है उनके बीच में, जिससे ब्रदरहुड डेवलप होता है। सेकंड बात करें तो इम्पार्शियल गेम, मतलब किसी भी टीम को पार्शलिटी ना की जाए, जितनी भी टीम्स खेलें उनको सभी एक समान के रूल्स एंड रेगुलेशन हो, एक समान का जस्टिस मिले। इसमें सभी टीम और सभी इंडिविजुअल प्लेयर्स के लिए रूल्स और रेगुलेशन सेम होते हैं। किसी भी टीम को स्पेशल या पर्टिकुलर पार्शलिटी नहीं की जाए। स्पोर्ट्स ऑफिशियल को भी, जितने भी व्यक्ति इस स्पोर्ट्स को अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं, उनको भी अपने वर्ड्स और अपने एक्शन को रखना चाहिए। जैसे कि या तो बिल्कुल नियम के अनुसार खेलो या तो खेलो ही मत, इस स्लोगन को भी आगे बढ़ाना चाहिए।
तीसरा टॉपिक आता है नो डिस्क्रिमिनेशन का। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है बिना किसी भेदभाव के, भले ही वो जाति का हो, कलर का हो, धर्म का हो या किसी भी चीज़ का हो। Olympics से हमें भाईचारा बढ़ाने की सीख मिलती है और इससे हम भेदभाव दूर कर सकते हैं। यहाँ पर हर एक क्षेत्र के, हर एक जगह के कंट्रीज़ के, कल्चर्स के, ट्रेडिशंस के और कास्ट के लोग आपको एक साथ खेलते हुए दिखेंगे। और यहाँ पर अनफेयर ट्रीटमेंट किसी भी व्यक्ति का, किसी भी देश का नहीं होना चाहिए। जहाँ पर हम डिस्क्रिमिनेशन की बात करते हैं तो ऐसा एक्सेप्शन हमारे Olympics में भी देखने को मिलता है, जहाँ पर 1972 Olympics जो कि म्यूनिच में हुआ था, वहाँ पर कुछ इजरायली प्लेयर्स की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई थी। 1936 में जहाँ पर बर्लिन Olympics हुआ था, वहाँ एक व्यक्ति का नाम जेसी ओन्स, जिसे चार गोल्ड मेडल मिले थे, उसे एडोल्फ हिटलर ने रिफ्यूज़ कर दिया था ऑनर करने के लिए या गोल्ड मेडल देने के लिए, क्योंकि उसको डिस्क्रिमिनेट किया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं तो बहुत सारी कंट्रीज़ सिर्फ ये जताने के लिए कि वो दूसरी कंट्रीज से सुपीरियर है, इस चीज़ में भाग लेती है। इसका मतलब ये नहीं है कि हम Olympic movement को फेल कर दें या इसके वैल्यूज़ को आगे बढ़ने नहीं दें। हमें इसे हमेशा एक पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के रूप में रहना चाहिए और हमेशा प्रमोट करना चाहिए Olympic movement को। अगले टॉपिक के बारे में बात करते हैं तो वो है फोर्थ टॉपिक, जिसको बोलते हैं फ्रेंडशिप, दोस्ती। Olympic movement के कारण बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है, सिर्फ प्लेयर्स को ही नहीं, बहुत सारी विभिन्न कंट्रीज़ को भी, जिसमें ये प्लेयर्स आपस में मिलते हैं, रहते हैं और अच्छे दोस्त बन जाते हैं। अगर दो कंट्रीज़ के बीच में अगर टेंशन भी होती है तो उसको भी इस फ्रेंडशिप के थ्रू हम दूर कर सकते हैं। लास्ट टॉपिक आता है रिस्पेक्ट के बारे में। रिस्पेक्ट मोटिवेट करता है। अगर कोई स्पोर्ट्स पर्सन रिस्पेक्ट प्रोवाइड करता है तो सामने वाला अपोनेंट भी उसे रिस्पेक्टफुली ही ट्रीट करता है। हमें अपोनेंट्स के साथ साथ गेम्स के रूल्स और एनवायरनमेंट का भी रिस्पेक्ट करना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है जिसको हम बोलते हैं Olympic किस आदर्श पे बना हुआ है। एक बहुत ही फेमस पर्सन थे जिसे कहते हैं बिशप पेंसिल्वेनिया, जिन्होंने बहुत ही अच्छा कहा। उन्होंने ये कहा कि खेलने से इम्पॉर्टेंट या जीतने से इम्पॉर्टेंट है उसके लिए पार्टिसिपेट करना, उसके लिए स्ट्रगल करना। भले ही आप जीतो नहीं, पर आप अच्छे से किसी भी आप ट्राई करो। ये उनका बहुत ही फेमस एक्स सरमन था।
That's it for today's video. I hope you have understood the topics very well. But for more understanding, I, I urge all of you to repeat this video again for clearer understanding. If you like the video and its content, give it a thumbs up and don't forget to comment your name in the comment section. If you are unable to understand or is struggling in any of the topic, please write the topic in the comment section. I'll surely try to get to you soon. So for more of such videos, stay tuned to the channel, stay safe, stay healthy and don't forget to learn it.